हेलो फेंस पेने तेश कुमार आपका आपकी यूट्यूब चैनल इन्वेश्ट फोरेवर में एक बफिर से स्वागत करता हूँ देखिए ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स की लिश्ट है मेरे पास जहां पर अच्छे-च्छे स्टॉक्स 40-50-50% भाग जाते हैं अभी हमने आपको कल ही यहां पर एक स्टॉक्स सज़ाय था मोडर ट्रेडिंग पर तो इस तरीके के स्टॉक्स बुस्त आरे और ऐसा ही स्टॉक्स एक आपके लिए दुबारा ले गया हूँ जिसका नाम है कैमबॉंड केमिकल्स केमिकल्स करती गया है उस सबसे इससे लेटिड हम यहां पर बाते करने वाले चार्ट पैटन यहां पर देखेंगे चार्ट क्या सुझा रहे है उससे लेटि बाते करेंगे इसके फाइनिशियल क्या करें उससे लेटिड तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं तो सबसे पहले कंपनी की बात करें कंपनी का एक diversified business module है जिसमें अगर हम बात करें water treatment, polymer, construction, chemicals, high performance coating, animal nutrition and other biotech products में यह कंपनी काम करती है और लगब 45 साल का अनुभबी है water treatment में इंडिया में leadership positions में construction में अगर हम बात करें एयर पोब्रेज और यह सब बनते हैं जो पूरा infrastructure तियार होता है उसमें इनका जो chemicals होता है biotech में अच्छा काम करें material industrial polymers अच्छा काम करते हुए नजर आते हैं industry की बात करें तो यह company mostly हर एक industry को यहां पर अपने chemicals प्रवाइड करते हैं यह से कि automobiles, steel, fertilizer, refinery, petrochemicals, power plants and infrastructure industries तो company की बात करें company अच्छी खासी है और यहां पर manufacturing facilities की बात करें company owns and operate 8 manufacturing units across Maharashtra, Himachar Pradesh, Gujarat and Tamil Nadu तो इसका मतलब क्या है पूरे pan India को यहां पर cover कर रखा है और यह एक positive signal यहां पर दिखा लिएता है, company का divashments भी हुआता है, 185 करोड रुपीज मिले थे, acquisitions company करती रहती है और इस share को बताने के पीछे का reason क्या है वो अभी हम आगे पड़ेंगे, काम करती भी दिखाए जाते है तो एक एक करके आप चाहे तो यहां पर click करिएगा और यहां पर आप पढ़ लीजेगा तो आपको एक पूरा idea आता हुआ नजर आएगा, अब चलते हैं इसके finance पर, इसके balance sheet की दरफ तो आपको idea लगे है company है क्या और इसके पीछे का reason क्या है बताने का, market cap 268 करोड रुपीज का market cap है, PE की बात करें 25 का इंडश्टी का, PE 26 का है, लब फ्लैट ही है और PE से कोई मतलब भी नहीं रहता, debt की बात का, debt 50 share है, इसके लावार ROC, ROE कुछ खास नहीं है, book value 226 रुपीज की है, share 200 रुपे के आसपर चल रहा है, तो company क्या है, company एक भैतनी नहीं आपा नजर आती है, book value का मतलब का, अगर कल को company बंद हो जाती है, तो कम से कम 226 रुपे तो आपको मिलने ही, मिलने है, phase value 5 की है, 240 का है लगा के, share यहाँ पर आ रहा है, मतलब पर free to week हाई है इसका, maximum chart button देख सकते हैं, कि maximum chart button किस तरीके से, company यहाँ पर अच्छा खासे return दे चुकी है, उसके बात करते है company quarterly results की, company यहाँ पर result है, आपके सामने अभी September का है, company लगादार अच्छे खासे result पेश कर रही हो, और यहाँ पर highest ever number पेश की है, सबसे पहली बात, company का operating profit आप देखेंगे, तो 8 करोड रुपे का हुआ है, जो कि अभी इससे पहले कभी नहीं हुआ, पिछले 12 quarter म margin की बात करें, company का highest ever margin आया है, जो कि quarterly basis पे जादा ही है, yearly basis पे भी जादा है, तो यह सारी सीजे क्या बता रही है, company is doing very good, इसके लावर net profit भी देख सकते है, वो highest ever है, और EPS जिस तरीके से company का बढ़ा है, यह एक positive signal हम ही देता हुआ नजर आता है, company का yearly performance देखेंगे, company का yearly performance यहाँ पर एक flat zone में चल रहा था, but again यहाँ के बाद 2020 के बाद, अब highest ever है, company की sales, पिछले 12-13 साल में, और net profit भी देखेंगे, highest ever, highest ever को नहीं कहूंगा, but still company हाच्छे का सी यहाँ पर profit में, और यह जो मैंने आपको बताया था, 189 करोड रुपीस का divestment से पैसा आया था, यह उस time period की बात है, okay, तो company क्या है, अच्छा का से यहाँ पर profit यहाँ पर generate करें, 20 करोड का किया था, फिर अभी की बात करें, 14 करोड और पिछले 12 महिने में, 11 करोड रुपे का company ने profit भी जबरेट किया, company की, यहाँ पर reserves की बात करें, reserves अच्छे का से, debt-free company है, 5 करोड रुपे आपने और ने working progress में, 62 करोड का investment और 22 करोड रुपे का cash भी company के पड़ा हुआ है, अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, company देखिए, highest level कब दिखाई देगी, 2018 में, September 2018, आप बात कर सकते हो, कि financial year 19 में, तो यहाँ पर देखिए, 227 और 301 करोड रुपे के आसपास की क् अभी की बात करें, company अच्छा खास है यहाँ पर performance कर रही थी, 20 करोड रुपे का आसपास यहाँ पर profit भी आया था, okay, इसके इलावा बात करें, margin की margin भी 7% के आसपास आ गया था, और अभी जिस तरीके से company यहाँ पर अब काम कर रही है, okay, नजर आ रहा है कि company आगे चलके, अच्छा खासा performance दे सकती है, और अभी हम December की बात करें, तो December में भी 4%, 5% के आसपास का margin रहा है, और 7% का margin रहा है, तो company अगे अच्छा खासा performance करेगी, और as well as, जिस तरीके से India की story है, जिस तरीके से India चाइना में आपको ने देख गई है, कि किस तरीके से बिकवाली हो रह सब चीज जब यहां पर होनी है, तो चीज अच्छी है इंडिया के लिए, और यह चोटी-चोटी company, ऐसी company है, इतना caliber होता है इन में, कि अच्छे खासे return आपको कम टाइम में देती हुए नजर आईगी, I am not talking about actual, मैं कभी भी बात नहीं कर रहा, और ना करता हूं, किसी से ल bank ले लीजिए, यह ले लीजिए, निफ्री 50K stocks ले लीजिए, I always suggest these kind of stocks, क्यों क्यों कि यहां पर ही पैसा बनना है, और अगर अच्छा पैसा कमाना है, तो यहां पर ही पैसा बनेगा, इस चीज को यादर कियेगा, यहां देखिए, promoters ने अपनी holding बढ़ाई है, FIs भी है, DIs थोड़े बहुत, और public की बात करें, public के पास यहां पर 31% की holding है, जिने से 2% की holding है, और अजय लालू सर ने आपर ले रखी है, तो company की बात करें, अच्छी खासी यहां पर नजर आती है, share भी अच्छे खासी है, अब बात करते है, चार्ट की, चार्ट भी बात करेंगे, मैंने बेच दिया था और बताया था, share गिरता हुआ नजर आएगा, तो share अभी गिरता हुआ भी नजर आ रहा, तो इस तरीके से बहुत सारे stocks आपको बताते रहता हुँ, तो यह कैसे मैं कर पाता हूँ, क्या आप भी ऐसा कर पाते हैं, कर पाते हैं, वेरिकोर्ट और नहीं Asset Allocation, Money Management, यह सब चीज आपको बताया जाएगा, वो बताया जाएगा, कैसे यहाँ पर आने वाले 10-15 साल में इडिया की स्टोरी चेंज होने वाली है, तो उसका फायदा आप ले सकते हैं, जहाँ पर यह पूरा का पूरा कोर्स, एक से 1.500,000 रुपे और 50-60,000 रुपे में कु अपने आप बनेगा, और ऐसे स्टोक्स भी आपको बीच-बीच में बताता रहूँगा, तो यहाँ पर आप कोर्स को जोईन कर लिए, 8605-40501, 8169-261037, दोनों पर कॉंटक कर सकते हैं, और कोर्स को एंडरोल कर सकते हैं, तो हम बैक टू दू पॉइंट चलते हैं, और यह कि यहाँ पर NSC पर अभी लिष्ट हुआ है, बट BSC पर बहुत पुरा रहा लिष्टेड है, देखिए यहाँ पर 2018 में यहाँ पर था, अभी शेयर यहाँ पर नजर आता है, सबसे पहले मैं कुछ यहाँ पर लाइन्स ड्रॉ कर लेता हूँ था कि यहाँ पर आपको चीजे स होती है, वह मैं आपको बताऊँगा, अगर आप हमारा एक कॉर्स जोइन करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, कंपनी एक लंबा कंसॉलिडेशन कह सकते हैं, कि 2015 से लेके, अभी एक तेजी हुई थी, उसके बाद कंसॉलिडेशन, और अभी 2019 से लेके एक लंबा है, कि यहाँ पर मैं एक अच्छा काम कर सकती हूं, तो ऐसे पर्टिकूलर शेयर की तरफ हमÝे यहाँ पर क्या करना चाहिए, हमें यहाँ ध्यान दे देना चाहिए, हमें यहाँ आपर चीजी यहाँ ले लेजिए की. तो यहां पर हम देखे तो सबसे पहले मैं support और resistance की बात करूँगा एक बहतरी यहां पर resistance यहां पर नजर आता है जैसे इस particular line को एक cross करेगा ओके एक अच्छी घासी तेजी होती भी दिखाई देगी एक लंबा consolidation भी हुआ है तो 250-260 यह particular level को भी cross करेगा तो भी तेजी होगी तो सबसे पहले तो मुझे rounding bottom नजर आता है आप देख सकते हैं और जब जब मैंने आपको बताए कि rounding bottom बन रहे हैं तब तक यहां पर rounding bottom बने और एक अच्छे खासे पैसे हमारे यहां पर बनते हुए नजर आए तो 42% का तो डिटर आपको यह मिल गया जो मुझे और मुझे लगता है कि अब यह उपर ही रहेगी sustainable रहेगी और यहां पर अच्छे खासी चीज़े भागते ही नजर आएगी सबसे पहले तो target हमारा 42% का है बड़ चीज़े यहां पर रुखने नहीं वाली चीज़े और उपर जाने वाली है और मैं यहां पर इसका जो target है यहां पर ले रहा हूं लेवल की बात करूं जबशयर भागते है तो तो चीजे मुझे का नजरातीय है चीजे मुझे नेची जरूर एगी कि इस त tek से से ऩude किरावट हूई है और और इसके बाद चीजे ऊपर याती हुई दिखाई है कि इसके आसपास भाई करने के बाद यहां पर चीज़े थोड़े टाइम consolidate करेगी भागेगी और यहां पर यह support है, अगर इसके नीचे जाता है तो चीज़े फिर यहां पर तक आ सकती है 154 के आसपास तक, तो यह support है, यह resistance है, stop loss, सब चीज से लेकिन मैं आपको बता दिया, किसी particular stocks में अटके हुए, बाकी subscribe करें, like करें, comment करें, thank you so much, God bless.